हेलो बच्चों, तो आज हम देखेंगे एक्स्ट्रा प्रॉब्लम है। एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा हम ले रहे हैं क्योंकि हाइट्स एंड डिस्टेंस का फर्स्ट एक्सरसाइज हमारा ख़त्म हो गया है, तो हम एक्स्ट्रा प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं फ्रॉम आर डी शर्मा बुक। ठीक है, तो उसका थर्ड क्वेश्चन है, उसके में का थर्ड एक्स्ट्रा क्वेश्चन हम देख रहे हैं। तो देखो उन्होंने क्या दिया है, a kite is flying at a height of 60 metre above the ground. Ground से एक पतंग है वो फ्लाई कर रहा है, कितना है 60 मीटर ऊपर ग्राउंड से। ठीक है क्या बच्चों? हाँ, the string attach to the kite is temporarily tied to a point on the ground. एक उसको धागा बांधा हुआ है, वो धागा इधर एक ग्राउंड को अटैच किया हुआ है, उसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन उन्होंने दिया है 60 डिग्री। तो वो क्या पूछ रहा है, find the length of the string. ये लेंथ एल कैलकुलेट करना है हमें। ठीक है बच्चों, तो मैं नेमिंग दे दूंगा ए बी सी। ए हो गया मेरा राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, सो इजी क्वेश्चन है। हाँ, तो मेरे को एंगल के सामने की साइड पता है और हाइपोटेनियस निकालना है, तो मैं ट्रिग्नोमेट्रीज की कौन सी आइडेंटिटी ले लूँगा, साइन थीटा वाली। Sine theta is equal to opposite side divided by hypotenuse. ठीक है ना बच्चों, तो साइन कितना आएगा ये 60 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ए बी कितना है 60 और ए सी कितना है एल। ठीक है ना। हाँ, तो इधर पे क्या हो गया, साइन 60 कितना आता है, root three by two is equal to sixty divided by L. Cross multiplication करेंगे, एल ऊपर जाएगा 60 इंटू टू, ठीक है, और ये रूट थ्री नीचे आएगा divided by root three. Okay, तो इसको मैं रैशनलाइजेशन करूँगा, root three divided by root three. Okay, तो ये क्या हो गया, sixty into two root three divided by ये टोपी टोपी टकला हो गया, तो ये क्या होगा, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा जीरो को जीरो, तो ट्वेंटी टू ज़ा कितना हो गया, फोर्टी रूट थ्री मीटर। ये क्या हो गया, यल मिल गया मेरे को। तो क्या होगा, the length of the, the length of the string is कितना मिला बच्चों मेरे को, forty root three metre. This is your right answer. Okay, thank you very much.